नमस्कार, आप देख रहे हैं Naman Satya News और मैं हूं आपके साथ राहुल शुक्ला। नाम एक ऐसी चीज जो किसी भी वस्तु, किसी भी व्यक्ति और किसी भी स्थान को परिभाषित करता है और बताता है कि वो ये चीज है। नाम को लेकर कई बार अक्सर विवाद भी सामने आते हैं। कई बार व्यक्ति पर उसके सरनेम को बदलने का भी दबाव होता है कि वो अपने सरनेम को बदले, लेकिन व्यक्ति ऐसे में अपने सरनेम को नहीं बदलना चाहता। तो ऐसे में आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या अगर आपके ऊपर सरनेम का बदलाव का दबाव आता है तो आपको बदलना चाहिए या नहीं बदलना चाहिए। सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं कि कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से अपना नाम और सरनेम रख सकता है। नाम दो तरीके के होते हैं। एक नाम होता है जो जन्म से मिलता है, मान लीजिए जैसे मेरा नाम राहुल है और मेरा सरनेम है शुक्ला। अगर मैं इसको चाहूं तो सरनेम को अपने हिसाब से बदल सकता हूं, क्योंकि इसका अब जैसे जैसे समय बदल रहा है वैसे वैसे सरनेम का परिचलन भी बदलता जा रहा है। अब आप कहेंगे कि ये मैं क्या कह रहा हूं, तो मैं आज आपको कुछ उदाहरण देता हूं, क्योंकि अभी हाल ही में एक व्यक्ति ने दिल्ली हाईकोर्ट में याचिका लगाई थी। उस दौरान दोनों पति पत्नी के बीच झगड़ा हो गया था और उनकी जो बच्ची थी पाँच साल की, यानी कि वो नाबालिग थी, और ऐसे में आ, बच्ची के जो सरनेम था वो उसकी माँ ने बदलकर अपने नाम से रख दिया था, जिसको लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका लगाई गई थी। और दिल्ली हाई कोर्ट में दिल्ली जो हाई कोर्ट है उन्होंने याचिकाकर्ता से पूछा भी था कि आखिरकार बच्ची अगर माँ का सरनेम लगा रही है तो आपको क्या परेशानी है। तो ऐसे में याचिकाकर्ता की तरफ से बयान दिया गया था कि बच्ची अभी अपने नाम को लेकर परिपक्व नहीं है और वो अपने नाम का इस्तेमाल करना नहीं जानती है। ऐसे में आगामी दिनों में उसको जिस तरीके के जो उसके बीमा हुए हैं, जो उसकी पॉलिसी हुई है, वो आगामी समय में क्लेम करने में दिक्कत आएंगी। ये पहली चीज है। इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या हकीकत में भविष्य में सरनेम को लेकर आपको दिक्कत आएगी या नहीं आएगी, इसको मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि सरनेम को लेकर जैसे जैसे समय बदला है वैसे ही वैसे लोगों ने अपने नाम बदलने का तरीका भी बदल लिया है। सबसे पहली चीज, कुछ ऐसे लोग हैं, और ये नाम का जो बदलने का सबसे ज्यादा दबाव होता है वो महिलाओं पर होता है, क्योंकि महिलाएं और लड़कियां शादी के बाद अधिकतर आपने देखा होगा कि उनको अपने पति का सरनेम लगाना पड़ता है। लेकिन जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जैसे जैसे समय बदलता गया और टेक्नोलॉजी बढ़ती गई, लोग पढ़े लिखे होने लगे, तो ऐसे में आ, लोगों ने अपने पति का सरनेम लगाना भी बंद कर दिया। अब आप कहेंगे जी कैसे, ऐसा कैसे, तो मैं आज आपको बताता हूं।
नाम भी कई तरीके के लोग अपने हिसाब से रखते हैं, मैंने आपको अभी ये बताया। और सबसे पहला कि कुछ ऐसे लोग भी हैं, मैं अब उदाहरण दे देता हूं कि उन्होंने शादी के बाद अपना सरनेम नहीं बदला और उन्होंने अपने पिता के सरनेम के साथ ही अपना गुजारा बसर कर रही हैं और वो करती रही हैं। उन पर किसी तरीके का कोई दबाव नहीं है और अगर दबाव होगा भी तो वो चाहें तो वो सरनेम नहीं बदलेंगी, वो अपने पिता के सरनेम के साथ ही अपना जीवन यापन करेंगी। अभिनेत्री अनुष्का शर्मा, दीपिका पादुकोण, ये वो नाम है जिन्होंने शादी तो कर ली लेकिन अपना सरनेम नहीं बदला और अपने जो उनके पिताजी का जो सरनेम है उसके साथ ही उन्होंने अपना सरनेम रखा और उसके बाद वो उसी तरीके से शादी के बाद भी अपने इस सरनेम को चला रही हैं। ऐसे में कई बार लड़कियों पे दबाव होता है कि वो पति का सरनेम लगाएं, लेकिन समय बदल गया तो लोगों ने नाम रखने का तरीका भी बदल दिया। तो सरनेम का अब आप जो भी चाहें वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब इसमें दो तरीके के और लोग हैं। अब आप कहेंगे वो कैसे? तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने नाम के साथ अपने पिता का सरनेम जोड़ रखा और उसके साथ ही साथ अपने पति का सरनेम भी जोड़ लिया। यानी कि नाम में देखिए कितना बदलाव आ गया। नाम में बदलाव कि उनके नाम के साथ जो उनका पहले उनके पिताजी के नाम का सरनेम जुड़ा हुआ था, अब वो नाम और आगे बढ़ गया है, अब उनके पति का सरनेम भी उसी नाम में जुड़ गया है। इसमें मैं आपको बता देता हूं कि जैसे कि मान लीजिए ऐश्वर्या राय बच्चन और मलाइका अरोड़ा खान, ये वो नाम है जिन्होंने शादी के बाद अपने पति का सरनेम भी जोड़ा और अपने पिता का सरनेम भी जोड़े रखा। अब ऐसे में कुछ और महिलाएं भी हैं जो सरनेम को लेकर कई समस्याएं लोगों के सामने खड़ी होती हैं, तो ऐसे में कुछ और महिलाएं भी हैं जिन्होंने अपने पिता का नाम आगे रखा और अपना नाम पीछे रखा और सरनेम लगाया या नहीं लगाया वो उन पर निर्भर करता है। जैसे कि जय जय ललिता, यानी कि जो आगे जय लगा उन्होंने अपने पिता के नाम पे जय लगाया था और उसके बाद जय ललिता उनका खुद का नाम था। तो ऐसे भी लोग हैं जो अपने नाम को लगातार सरनेम को लेकर आदमी के ऊपर किसी तरीके का कोई दबाव नहीं है। और मैंने कहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि क्या आगामी दिनों में जो आपकी पॉलिसी चल रही होंगी, जो आपके इंश्योरेंस चल रहे हैं, उसमें आपको कोई समस्या आएगी, उसके बारे में भी मैं आपको अभी बताऊंगा। कई बार आपने देखा होगा कि कुछ महिलाएं अपना फर्स्ट नेम वही रहने देती हैं, सेकंड नेम पे अपने पति का सरनेम लगा लेती हैं या अपने पति का फर्स्ट नेम लगा के थर्ड नेम पर वो जो अपने पिता का सरनेम होता है उसको यूज करती हैं। इसका मतलब सरनेम को लेकर कोई दबाव नहीं है। और इसमें एक नाम मैं आपको और बता देता हूं, मान लीजिए स्मृति मल्होत्रा, जो अब नाम हो चुका है स्मृति जुबेन ईरानी, यानी कि इन पर surname का कोई दबाव नहीं था, नाम पूरी तरीके से बदल गया और नाम अब इन्होंने स्मृति मल्होत्रा से हटाकर स्मृति जुबैन ईरानी अपना नाम रखा हुआ है और इस नाम को अब ये चल भी रहा है। सभी जानते हैं कि केंद्रीय मंत्री हैं। और अब मैं आपको बताता हूं कि क्या ये मैंडेटरी है कि आपको आपका surname बदलना ही है। तो सुन लीजिए कि आपको आपका surname फादर के surname पर आप रखना चाहते हैं, ये कोई मैंडेटरी नहीं है। आप अपने हिसाब से अपना surname लगा सकते हैं जिसमें आपको सुविधाजनक लगती है। अब बात आती है इंश्योरेंस और पॉलिसी की, क्या इसको लेकर आगामी दिनों में परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है? तो मैं आपको बता दूं कि नहीं, इनको लेकर परेशानियों का सामना बिल्कुल नहीं करना पड़ सकता, क्योंकि आपका फर्स्ट नेम वही होना चाहिए और surname आपका एक्स वाई जेड कुछ भी हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। हालांकि आपके जो अदर डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी एक बार जांच पड़ताल की जाएगी और जांच पड़ताल के दरमियान ये वेरीफाई किया जाएगा कि जो व्यक्ति, जैसे मान लीजिए कि वोटर आईडी कार्ड में कुछ है, आधार कार्ड में कुछ है, और जिस जगह आप क्लेम करने गए हैं इंश्योरेंस या पॉलिसी का, वहां आपका नाम कुछ है। आधार और माफ कीजिएगा, आधार और वोटर आईडी में एक ही है और जहां आप क्लेम करने जा रहे हैं वहां आपका नाम surname के साथ कुछ और है। तो ऐसे में आपके प्रीवियसली जो डॉक्यूमेंट्स होंगे, जो आपकी आइडेंटिटी प्रूफ करते होंगे, वो जांच पड़ताल की जाएगी। जांच पड़ताल के बाद ये जब प्रमाणित हो जाएगा कि हाँ फर्स्ट नेम मिल रहा है और ये वही व्यक्ति है जो surname यहाँ पर दूसरा है। और ऐसे में सबसे बड़ा उदाहरण तो मैं आपको बता ही रहा हूं कि भारत में ये परिचलन भी है कि जब महिला शादी के बाद अपने पति का surname रखती है तो उनको भी एलआईसी पॉलिसी या फिर इंश्योरेंस पॉलिसी किसी तरीके की लेने में कोई दिक्कत नहीं आती। तो ऐसे में किसी तरीके का surname को लेकर इंसान को परेशान नहीं रहना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ मैं बता रहा था कि दिल्ली हाई कोर्ट ने एक याचिका दायर हुई थी जिसमें बच्ची के surname को पिता ने कहा था कि उसके नाम पर रखा जाए, लेकिन उनकी मां ने दोनों के अलग होने के बाद बच्ची का surname अपने नाम पर रख लिया था। ऐसे में कोर्ट ने भी इस बात को माना है कि अगर कोई भी व्यक्ति वो चाहता है कि वो surname किसी और का यूज करे या surname अपने अकॉर्डिंगली यूज करे, अपने अनुसार यूज करे, तो वो कर सकता है। और कोर्ट ने इसमें याचिकाकर्ता से कहा कि इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हर व्यक्ति स्वतंत्र है और हर, हर व्यक्ति को अपने नाम के पीछे सरनेम अपने हिसाब से लगाने की छूट है, जो कि हमारा अधिकार भी देता है और हमारा ये अधिकार भी है। अब ये कहेंगे कि अधिकार की बात कहाँ से आ गई आप, तो मैं आपको बता देता हूं, साल 2012 में बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक फैसला सुनाया था जिसमें कहा गया था कि सरनेम को लेकर कोई दबाव नहीं बनाया जाएगा, बाकी फर्स्ट नेम वही रहना चाहिए। ऐसा साल 2012 में बॉम्बे हाई कोर्ट की तरफ से ये फैसला था। उसके बाद से अब जैसे जैसे समय बदलता गया वैसे वैसे लोगों ने अपना नाम रखने का तरीका बदल लिया। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कई ऐसे नाम हैं और कई जगह ऐसे भी नाम हैं, जैसे कि मान लीजिए गुजरात और महाराष्ट्र है। गुजरात और महाराष्ट्र में अपने, चाहे वो जेंट्स हो चाहे वो लेडीज हो, वो अपने नाम के साथ कई जगह या तो अपने स्थान का नाम रख लेते हैं या फिर आ, अपने पिता के नाम से जोड़ लेते हैं। अब आप कहेंगे ऐसा कैसे, तो मैं आज आपको ये भी उदाहरण देता हूं। मान लीजिए सचिन तेंदुलकर हैं, तो सचिन तेंदुलकर का जो नाम है उन्होंने अपने फादर का नाम आगे रखा हुआ है सचिन रमेश तेंदुलकर, ये उन्होंने अपने फादर के नाम से अपना नाम रखा हुआ है। तो ये अपनी अपनी जगह के हिसाब से हर जगह का अपना एक नाम रखने का तरीका है। कई ऐसी जगह भी हैं जहां पर लोग लोकेशन के साथ अपना नाम जोड़ते हैं। अब आप कहेंगे ये कैसे, तो देख लीजिए ये भी नाम है कि शहजाद पुणे वाला, आधार पुणे वाला, तो ये भी एक ना, ये भी दो नाम है जो लोकेशन के साथ रखे गए हैं। कुछ लोग अपने परिवार के व्यवसाय के साथ नाम रखते हैं, तो ऐसे लोगों के अपने अपने नाम रखने के तरीके हैं और उन पर सरनेम का किसी तरीके का कोई दबाव नहीं है कि व्यक्ति को अपना सरनेम फिक्स ही करना पड़ेगा और वो अपने जो पेरेंट्स के दिए हुए सरनेम पर वो चलता रहेगा। ऐसा दिल्ली हाई कोर्ट ने अपनी याचिका में याचिकाकर्ता से कहा कि आप बच्ची पर कोई जोर नहीं दे सकते और बच्ची जैसा नाम चाहे वो वैसा नाम रख सकते हैं। इसलिए अब आपको भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। जैसा कि मैंने Naman Satya News के माध्यम से आपको बताया कि कोई भी व्यक्ति अपना फर्स्ट नेम वही रखे, लेकिन सेकंड नेम वो उसमें क्या होता है कि वो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के बाद वो आपका सरनेम अगर देखता है तो वो आपको जो आपकी क्लेम होता है पॉलिसी इंश्योरेंस का वो आपको मिल जाती है। तो आप सरनेम किसी भी हिसाब से रख सकते हैं। फिलहाल अब हम दूसरे किसी मुद्दे पर आपके बीच मौजूद होंगे। फिलहाल दीजिए इजाजत, तब तक के लिए धन्यवाद।